बिहार के चार सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं और इमामगंज में भी मुकाबला काफ़ी कड़ा है और इमामगंज की जो सीट है वो हॉट सीट है, क्योंकि राजद के उम्मीदवार Raushan Manjhi और jitan ram manjhi की पुतो Deepa Manji चुनावी मैदान में है। और देखिए कि गया कॉलेज में लगातार जो मतगणना है वो शुरू हो चुकी है, तीन राउंड की मतगणना समाप्त हो चुकी है और अभी तक के स्थितियों की बात कर ली जाए तो तीसरे राउंड में इमामगंज एनडीए की जो उम्मीदवार हैं Deepa Manji, उन्हें ग्यारह हज़ार अट्ठासी वोट आए हैं। वहीं Raushan Manjhi जो RJD के उम्मीदवार हैं उन्हें तेरह हज़ार तीन सौ बावन वोट आए हैं। और वहीं जन स्वराज की बात कर ली जाए कर ली जाए तो जन स्वराज के जो उम्मीदवार जितेंद्र पासवान हैं उन्हें नौ हज़ार पाँच सौ अट्ठासी मत आए हैं। तो सीधे तौर पे कहा जा सकता है कि मुकाबला जो है वो काफ़ी कांटों भरा है और जन स्वराज के जो उम्मीदवार हैं जितेंद्र पासवान वो भी लगातार रेस में बने हुए हैं। और वहीं Raushan Manjhi की बात कर ली जाए तो Raushan Manjhi लगातार तीसरे राउंड में उनकी जो स्थिति है वो काफ़ी बेहतर दिख रही है। और jitan ram manjhi जो कि उनकी जो बहू है Deepa Manji वो सेकंड नंबर पे चल रही है। तो सीधे तौर पे कहा जा सकता है कि काफ़ी इमामगंज में जो चुनाव के नतीजे आने वाले हैं वो नाक की लड़ाई है, क्योंकि इस बार jitan ram manjhi लगातार इमामगंज से जीतते आए थे। लोकसभा का जब चुनाव हुआ था तो उन्होंने सांसद बनने का काम किया था, उसके बाद ये सीटें खाली हो गई थी। तो सीधे तौर पे इमामगंज का जो मुकाबला है वो काफ़ी कांटों भरा और इमामगंज में जो RJD के उम्मीदवार Raushan Manjhi हैं वो कहीं ना कहीं Deepa Manji को पटकनी देते नजर आ रहे हैं। और इस पूरे आर पार के लड़ाई में महागठबंधन और एनडीए की लड़ाई में जो जन स्वराज की पार्टी है, जो नई नवेली पार्टी है prashant kishor की, उसके जो उम्मीदवार जितेंद्र पासवान हैं उन्होंने कहीं ना कहीं तीसरे राउंड तक अभी तक अच्छा प्रदर्शन किया है। और इस पूरे जो तीसरे राउंड में किन, किस किस उम्मीदवार को कितना वोट आया, ये तमाम चीज़ों की बारीकी हम आपको बता रहे थे। तो सीधे तौर पे कहा जा सकता है कि Raushan Manjhi तीसरे राउंड में फर्स्ट नंबर पर चल रहे हैं और वहीं Deepa Manji सेकंड नंबर पर चल रही है। और वहीं तीसरे उम्मीदवार की बात कर ली जाए तो जन स्वराज के जो उम्मीदवार हैं जितेंद्र पासवान वो कहीं ना कहीं अच्छा प्रदर्शन दिखा रहे हैं। आगे भी राउंड की गिनती लगातार चलेगी, प्रत्येक चीज़ों को हम आपको अप टू डेट देते रहेंगे, प्रत्येक चीज़ की जानकारियाँ हम अपने चैनल के माध्यम से आपको देते रहेंगे। लेकिन इतना कहा जा सकता है कि तीसरे राउंड में Raushan Manjhi की स्थिति काफ़ी बेहतर है। सहयोगी अनिल के साथ रोहित गया।